साथ हम मौजूद हैं NCC Bhopal group commander Brigadier Sanjoy Ghosh sir. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है वीआईपी न्यूज़ में। तो सर, जैसा कि हम जानते हैं कि पिचहत्तरवां एनसीसी साल जो है वो मनाया जाएगा, चौहत्तरवां एनसीसी साल जो पूरा हो चुका है, तो उसको लेकर आपका क्या कहना है?
सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि नेशनल कैडेट कोर जब देश आज़ाद हुआ था, उसके बाद 1948 में रेज हुआ था और उसके तहत आज इस साल हम चौहत्तर साल कंप्लीट करेंगे और पचहत्तरवें साल में पैर रख रहे हैं। जैसे कि आप सबको पता है, देश भी 75 साल आज़ादी का सेलिब्रेट करता रहा है इस साल और वैसे ही हम एनसीसी को भी सेलिब्रेट करेंगे अगले एक साल। इसके अंदर हमने ये प्लान किया कि पूरे साल में एनसीसी की गतिविधियाँ हम पूरे देश में इस प्रकार करेंगे ताकि एनसीसी के बारे में और जागरूकता फैले, पूरे देश के कैडेट्स को हम शामिल कर सके तरह तरह के प्रोग्राम से और पूरे देश को पता हो कि नेशनल कैडेट कोर के जितने कैडेट्स होते हैं वो किस तरह समाज और पूरे देश को योगदान देते हैं।
सर, जैसे कि हम जानते हैं कि एनसीसी जो है यूथ पर काफ़ी इफेक्ट डालता है, तो उसको लेकर आपका क्या कहना है कि एनसीसी यूथ की लाइफ में कितना इफेक्टिव रहता है?
देखिए, ऐसा है, एनसीसी का जो मोटो है, आप सबको पता होगा, हम अनुशासन और एकता बोलते हैं। ज़िंदगी में कुछ भी हासिल करने के लिए अनुशासन को समझना और उसको अपनाना बहुत महत्व रखता है। अगर आप अनुशासन समझ जाते हैं तो आपकी ज़िंदगी सफल हो ही जाएगी। और इसी अनुशासन को लेके एनसीसी की गतिविधियाँ एक पूरे जो नौजवान हैं और उनके पूरे ज़िंदगी को हम इस तरह ढालने की कोशिश करते हैं कि वो आगे जाके सक्सेस प्राप्त करे, वो चाहे जिस किसी भी फील्ड में हो।
जैसा कि 27 नवंबर को NCC Day सेलिब्रेट किया जाएगा, तो यहाँ पर बहुत सारे कार्यक्रम होंगे, साइक्लोथॉन भी यहाँ पे होगी, जो कई कैडेट्स है जो अदर से आ-, बैतूल से आ रहे हैं, ग्वालियर से आ रहे हैं, जो भोपाल पहुँचेंगे, उनको भी गवर्नर यहाँ पे फ्लैग इन करेगी, तो उसको लेकर आपका क्या कहना है?
इस साल हमने ये तय किया था और हमारे महानिदेशक एडीजी एमपी और सीजी डायरेक्टरेट ने ये प्लान किया कि मध्य प्रदेश में NCC Day को दिखाने के लिए कोने-कोने से हम साइकिल रैली शुरू करेंगे। इसके तहत जितने भी ग्रुप है एनसीसी के मध्य प्रदेश में, Gwalior group, Jabalpur group, Indore group, Sagar group और भोपाल ग्रुप, पाँच ग्रुप है, इनमें से 15-15 कैडेट अलग अलग दिशा से करीब टोटल 1900 किलोमीटर साइकिल चला के भोपाल पहुँच रहे हैं और ये 75 साइकिलिस्ट जिन्होंने कि 19 तारीख से शुरू किया साइकिल चलाना 27 तारीख को हमारे महामहिम राज्यपाल जी उनको फ्लैग इन करेंगे यहीं शौर्य स्मारक पे। तो हमारा मुद्दा था ये दिखाने के लिए कि मध्य प्रदेश के जितने भी प्रांत हैं वहाँ से हमारे कैडेट हमारे राजधानी भोपाल में आए और फिर पूरे रास्ते में एनसीसी कैडेट्स ने जहाँ पे भी वो चल रहे हैं हाईवेज पे, वहाँ पे और भी काफ़ी कार्यक्रम किए हैं, जैसे कि नशा मुक्ति के संबंध में वहाँ पे संदेश भेजा है, जहाँ पे गांव-गांव में छोटे कस्बे में कोई पुराने आ, हमारे वीर रहे हैं उनसे मुलाकात की है। सोशल सर्विस के हिसाब से कुछ एक मुद्दों पे वहाँ पे चर्चा किया है गांव में और इसी को हमने मद्देनज़र रखते हुए दिखाया कि कैसे हम मध्य प्रदेश के कोने-कोने में एनसीसी के मैसेज को हम फैला सकें।
तो सर एनसीसी के काफ़ी सारे ऐसे कैडेट्स हैं जो काफ़ी कुछ अचीव करते हैं, चाहे वो शूटिंग हो या फिर काफ़ी ऐसे कैडेट्स हैं जो सीडीएस क्लियर करते हैं, एसएसबी क्लियर करते हैं। तो ऐसे भी एनसीसी कैडेट्स आपकी पहचान में होंगे जिन्होंने ये चीज़ क्लियर की होगी और वो बहुत प्राउड फील करते होंगे कि हाँ, हम एक एनसीसी का पार्ट है और उसके साथ हमने ये चीज़ें अचीव की है।
आ, बिल्कुल, आ, पिछले कई सालों से हर साल एनसीसी के कैडेट्स भारतीय सशस्त्र सेना में अफसर बनते हैं। अभी भी ट्रेनिंग कर रहे हैं कुछ, और कुछ हाल ही में अफसर बन चुके हैं, अपनी यूनिट में पहुंच चुके हैं। ये हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि हम उनको सशस्त्र सेना में जाने के लिए कुछ मार्गदर्शन दें ताकि वो खुद तैयारी करके और वहाँ पे सक्सेसफुली इंडियन आर्म फोर्सेस में अफसर बन सकें। ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है और इसमें एनसीसी हमेशा उन बच्चों को जिनके अंदर जज्बा है और पढ़ाई लिखाई करने को तैयार है, उनको हम वैसे मार्गदर्शन करते हैं और ट्रेनिंग देते हैं ताकि वो आसानी से अफसर बन सकें।
जी, तो सर 2020 से जैसे आप भोपाल ग्रुप कमांडर की कमान संभाले हुए हैं, तो उसको लेकर आपका क्या एक्सपीरियंस है कि कैसे कैडेट्स हैं जो आपको बोलते होंगे कि आपसे हमें बहुत गाइडेंस मिला है, आपकी वजह से हम आज यहाँ पहुँचे हैं, तो उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
एनसीसी में तरह तरह के प्रांत से छात्र होते हैं जो कि अलग अलग सब्जेक्ट्स में पढ़ाई कर रहे होते हैं। जब आप एनसीसी को देखें तो हम ये संदेश देना चाहेंगे एज अ ग्रुप कमांडर कि हम सिर्फ सशस्त्र सेना में जाने के लिए ट्रेनिंग नहीं दे रहे हैं। हमारे जो बच्चे हैं वो सिर्फ एक अच्छे नागरिक बने और उस नागरिक बनने के साथ वो कुछ ज़िंदगी में वो कुछ हासिल करे कि जिससे कि वो अपने किसी भी प्रोफेशन में उत्तीर्ण हो। तो मेरे बच्चे जो है सशस्त्र सेना के अलावा काफ़ी सारे सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं, उसमें चले जाते हैं।
विभिन्न विभिन्न प्रकार के आजकल प्रोफेशन है। मैं तो यही बताना चाहूँगी, आप खुद एक एनसीसी कैडेट हैं और आप अपने प्रोफेशन में आज मीडिया में आ गए हैं। ये भी देखने के लिए एक एग्जाम्पल है कि आप इस लाइन को फॉलो कर रहे हैं तो आप इसमें सक्सेसफुल अगर हैं तो मेरे लिए इससे और क्या खुशी की बात हो सकती है कि मेरे ही कैडेट मेरे से इंटरव्यू ले रहे हैं और कल शायद जाके ये आगे जर्नलिज्म में उत्तीर्ण होंगे।
धन्यवाद आपका सर बहुत बहुत इस चीज़ के लिए। हाँ, मैं एक एनसीसी कैडेट हूँ और सर के ही गाइडेंस से जो भी है मैं वो आज अचीव कर रही हूँ, इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सर आपकी। और सर आपसे बस इतना जानना चाहेंगे कि एनसीसी के डे के लिए जो कार्यक्रम होने वाला है उसको लेकर क्या तैयारियाँ चल रही है?
यहाँ पे हमारे ऑनरेबल गवर्नर साहब फ्लैग इन करने के लिए आएंगे, जो साइक्लोथॉन के पचहत्तर बच्चे आए हैं। उसके बाद जो भी समय है हमारे पास उन, उन्होंने दिया है, उसमें हम थोड़ा सा एनसीसी के कैडेट द्वारा द्वारा कुछ कल्चरल प्रोग्राम करेंगे, देशभक्ति के गीत, और उसके तदुपरांत हमारे एडीजी साहब जितने भी पचहत्तर साइकिलिस्ट हैं उनको पुरस्कृत करेंगे तथा जितने भी यहाँ पे बच्चे कार्यक्रम कर रहे हैं उनको पुरस्कृत करेंगे और सारे बच्चे जो पूरे भोपाल शहर से एकत्रित हो रहे हैं इस कार्यक्रम में उनको जलपान करके बस उनका मनोबल बढ़ाएंगे।
जी सर, आपसे बस एक लास्ट क्वेश्चन और मेरा है कि आपने अपनी लाइफ में इतने साल सर्व किया है as a group commander, as a CEO, तो सर आपके लाइफ का क्या एक्सपीरियंस है जो आप दर्शकों के साथ शेयर करना चाहते हैं?
देखिए, भारतीय सशस्त्र सेना में जब आप यूनिफॉर्म पहन लेते हैं तो ज़िंदगी जो है एक बहुत सुदृढ़ तरीके से चलाना पड़ता है, जिसमें कि देश सब सब प्रथम आता है और देश को संभालने के लिए विभिन्न प्रांत में जब आप नौकरी करते हैं और वहाँ पोस्टेड होते हैं तो एक अलग ही अनुभव बन जाता है। तो एक आर्म्ड फोर्सेस ऑफिसर को पूरे देश को देखने को मिल जाता है और उससे ज़्यादा उसको देश के बारे में कोई नहीं बता सकता। इसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये देखा कि अपने देश में शक्ति बहुत है। उस शक्ति को उजागर करने के लिए हमें चाहिए कि हमारे जो नौजवान पीढ़ी है और जो युवक है उनको हम इस तरह से ढांचे में ढालें कि वो आगे चल के देश में तरक्की कर सके तथा वो तरक्की करेंगे तो देश अपने आप ही बढ़ेगा।
शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो हमारे साथ थे Bhopal group commander brigadier Sanjoy Ghosh ji, और इनके बारे में क्या कहूँ कि ये बहुत अच्छे इंसान हैं और साथ ही साथ युवाओं को इन्हें काफ़ी प्रेरित किया है। तो इसी तरीके के लिए खबरों के लिए बने रहिए वीआईपी न्यूज़ के साथ। नमस्कार।